अब बात करते हैं कि जब आपने ये डिसाइड कर लिया कि मुझे एसएससी की तैयारी करनी है, तो आपने ये कैसे डिसाइड करा कि मेरे को ऑफलाइन कोचिंग करनी है या ऑनलाइन कोचिंग करनी है? और जब ये डिसाइड करा तो आपने कौन सी कोचिंग को ऑप्ट करा, किन एजुकेटर से मुझे पढ़ना है, ये कैसे डिसाइड हुआ? कई बार हम एक प्लेटफॉर्म चूज कर लेते हैं बट एक सब्जेक्ट हम कहीं और कर रहे होते हैं, दूसरा हम कहीं और कर रहे होते हैं, तो ये सब आपने कैसे डिसाइड करा?
सर एक्चुअली 2021 में भी थोड़ा बहुत कोविड का चल रहा था, उस टाइम भी केसेस आ रहे थे, कम थे बट आ रहे थे उस टाइम भी। तो एक तो ये था, तो मुझे पर्सनली ये था कि ऑफलाइन से बेटर हमेशा ऑनलाइन कोचिंग लगती है मुझे पर्सनली। कई रीजंस हैं उसके। एक तो ये मुझे लगता है कि आप ना टाइम वेस्ट नहीं होता ज़्यादा, आप ट्रैवलिंग में भी टाइम वेस्ट नहीं कर रहे हो, प्लस उसका फ़ीस भी कम रहता है कंपेरेटिवली, जो ऑनलाइन कोचिंग में कम फीस रहता है कंपेरेटिवली, तो वो बेटर चीज़ लगी मुझे। प्लस इसमें क्या था, जैसे ऑनलाइन में मैंने मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स जैसे रहते हैं, बायजूस हो गया, अनअकैडमी, जितने भी फेमस जो भी कोचिंग्स हैं, तो वहाँ पे मैंने सबकी डेमो क्लासेस लेके देखी थी सर। और मेरे को मेनली ये था कि मैथ्स का ट्यूटर अच्छा होना चाहिए, because maths का काफ़ी वेटेज रहता है, एक तो मेंस में भी प्री में भी, दोनों में। प्लस मेरे को मैथ्स ये था कि इंग्लिश मेरी ओकेश थी, बहुत अच्छी भी नहीं थी बट ओकेश थी, और मैथ्स में मेरे को ये था कि मेनली फोकस करना है मुझे, मैथ्स पे ही करना है। तो सर मैंने आपकी जो डेमो क्लासेस देखी थी मैथ्स की, तो मुझे लगा था कि इन पे मतलब ट्रस्ट कर सकते हैं आप पे, क्योंकि आप मुझे जेन्युइन लगे थे स्टूडेंट्स के लिए। तो और आपने फर्स्ट डे में जो बेसिक करवाया था परसेंटेज चैप्टर का, वो मुझे अच्छा लगा था। मुझे लगा था कि ऐसे इसी पेस पे भी हो जाएगा सिलेबस, कंप्लीट भी जल्दी हो जाएगा सिलेबस। तो मैंने डेमो क्लासेस अलग अलग प्लेटफॉर्म्स की चेक करी थी, फिर मुझे सर का बेस्ट लगी थी क्लास, तो मैंने वो ले ली थी। तो मैंने सर, हाँ, मैथ्स का ट्यूटर का तो हो गया था मेरा।
तो मतलब आपको मैथ्स का ट्यूटर सही मिल गया था, ठीक है।